भारत की संविधान सभा गठित करने का क्या आधार था? उत्तर, कैबिनेट मिशन प्लान 1946। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? कैबिनेट मिशन योजना। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचित कहाँ से हुआ? पश्चिम बंगाल से। भारतीय संविधान को किसने बनाया? संविधान सभा ने। भारतीय सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? 1946 में। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? दिल्ली में। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। नौ। संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ? 9 दिसंबर 1946 को। दस। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। इलेवन। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ट्वेल्व। ग्यारह दिसंबर 1946 को किसने संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? बी एन राव को। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor B R Ambedkar. भारतीय संविधान सभा का गठन कब किया गया? कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव। भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत का संविधान किस तिथि को अपनाया गया था? 26 जनवरी 1950 को। उन्नीस। भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी? पंद्रह। बीस। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? जवाहरलाल नेहरू ने। ट्वेंटी वन। भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था? संविधान सभा द्वारा। बाईस। संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। तेईस। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां।
पच्चीस, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार किसने प्रस्तुत किया? स्वराज पार्टी ने 1942 में। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। ट्वेंटी सेवन, स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ट्वेंटी एट, संविधान सभा के संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। उनतीस, भारत का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को। संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? उत्तर, प्रस्तावना को। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया? प्रस्तावना पर। भारत के संविधान की प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू होती है? हम भारत के लोग। भारत किस प्रकार का राष्ट्र है? धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। धर्म निरपेक्ष का क्या अर्थ है? सभी धर्मों का महत्व स्वीकार करना। भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अर्थ है? भारत में वंशानुगत शासक नहीं है। भारत में लौकिक सेवन। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है हम भारत के लोग शब्दों से। किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना? 1950 ईस्वी में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द किस संशोधन में जोड़ा गया था? बयालीसवें संशोधन द्वारा। संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किन नामों से किया जाता है? भारत तथा इंडिया। इलेवन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? आर्थिक स्वतंत्रता का। ट्वेल्व, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? उद्देशिका। संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षण कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किससे मूल अधिकारों का संरक्षक समझा जाता है? भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे मूल अधिकारों का संरक्षक समझा जाता है? न्यायपालिका को। अब तक भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? एक बार। भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन किस संशोधन अधिनियम में किए गए थे? बयालीसवें संशोधन अधिनियम। भारत संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? सर्वोच्च न्यायालय। निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया? संवैधानिक उपचार का अधिकार। संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया? अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके आचरण का विरोध करता है? अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान का छुआछूत उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद कौन है? सत्रह। अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता का स्वागत करता है? अनुच्छेद उन्नीस। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? संपत्ति का अधिकार। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को भी प्राप्त नहीं है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्न में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? उत्तर, संवैधानिक निराकरण का अधिकार। 26 भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता? पारसियों को। संपत्ति के मौलिक अधिकारों को कब समाप्त किया गया? 1978 में संविधान के चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। 28 किस संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार समाप्त किया गया? चौवालीसवें संशोधन। भारतीय संविधान के चौवालीसवें संशोधन से मौलिक अधिकारों को श्रेणी से निम्नलिखित में से किस अधिकार को हटाया गया? संपत्ति के अधिकार को। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार क्या है? एक वैधानिक अधिकार। जिस संविधान संशोधन से नागरिकों के संपत्ति का अधिकार का मूल अधिकार की सूची से निष्कासन हुआ था, कौन सा संशोधन है? चौवालीसवां संशोधन। थर्टी वन जिस संविधान संशोधन से नागरिकों के संपत्ति का अधिकार का मूल अधिकारों की सूची से निष्कासन हुआ था? उत्तर, चौवालीसवां संशोधन। बंधुआ मजदूर अधिनियम संसद से पारित कब हुआ? उन्नीस सौ छिहत्तर में। जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निश्चित किया गया। पहला, भारत के संविधान द्वारा। दूसरा, 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा। तीसरा, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा। Please subscribe my channel for more update.